केशोरायपाटन धार्मिक पौराणिक केशव नगरी में अवैध मत्स्य आखेट कई वर्षों से जोरों पर है। मछलियों पर आखेट करने वालों का हौसला इतना बुलंद है कि इस पवित्र धार्मिक स्थल के पास ही रात के अंधेरे में जलीय जीवों का अवैध शिकार करते हैं, जबकि राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य का क्षेत्रीय कार्यालय भी 200 मीटर की दूरी पर ही स्थित है। लेकिन वन विभाग अधिकारियों की अनदेखी का आलम यह है कि अवैध मत्स्य आखेट करने वालों का खुल्लम खुल्ला मत्स्य आखेट खेल सारा चल रहा है। इस संदर्भ में पूर्व में भी शहर के सामाजिक और धार्मिक संगठन इस आखेट का विरोध कर जनप्रतिनिधि और प्रशासनिक अधिकारियों के मामले में कई बार ज्ञापन प्रदर्शन कर अवगत करवा दिया गया है, लेकिन जिम्मेदार आंख मूंद कर बैठे हैं। दूसरी तरफ आखेट करने वालों का आलम यह है, वह बेधड़क होकर बिना किसी डर के जलीय जीवों का शिकार कर रहे हैं। यदि आमजन उनका विरोध करता है तो वह विस्फोटक सामग्री के हमला करने का प्रयास करते हैं, जिससे चंबल नदी में स्नान करने वाले श्रद्धालुओं और आमजन में भय का माहौल व्याप्त है। इसी प्रकार शुक्रवार को प्रातःकाल केशव घाट पर मगरमच्छ मृत बच्चा नजर आया, जिसकी सूचना स्नान करने वाले आए लोगों ने वन विभाग को दी, जिस पर वन विभाग की टीम ने पहुंचकर मगरमच्छ को पोस्टमार्टम करने के लिए पशु चिकित्सालय भेज दिया।